Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends देखिए, बीपीएससी के माध्यम से बिहार में शिक्षक भर्ती परीक्षा 2023 लिया जाएगा। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। इसमें टोटल एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ पद हैं। फ्रेंड्स, बिहार में जो पिछले वर्ष बीपीएससी के माध्यम से प्राथमिक शिक्षक प्रारंभिक परीक्षा लिया गया था 2009 में, उसमें जो प्रश्न पूछे गए हैं उनको इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आपकी एग्जाम के दृष्टिकोण से यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है, घंटी का निशान है, उसको ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा 2023 से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए सेशन आज के स्टार्ट करते हैं। पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और जब सेशन समाप्त होगा तो इसको कम से कम एक ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया कि आज की इस वीडियो में हम लोग बीपीएससी के माध्यम से बिहार में जो शिक्षक भर्ती परीक्षा लिया जाएगा अगस्त 2023 में, इसका विज्ञापन भी जारी कर दिया गया है। इसमें टोटल एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ पद हैं। और आज इस वीडियो में हम लोग बिहार में जो प्राथमिक शिक्षक प्रारंभिक परीक्षा 2009 लिया गया था बीपीएससी के माध्यम से, उसमें जो प्रश्न पूछे गए हैं उनको इस वीडियो में हम कवर करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है, वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, पहला प्रश्न पढ़ेंगे फ्रेंड्स। पहला प्रश्न है कि कछुआ और खरगोश की कहानी में खरगोश आराम क्यों करने लगा। देखिए, पहले क्या होता था, हिंदी, साइंस, जीके, जीके में हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, बिहार से भी संबंधित प्रश्न और टीचिंग एप्टीट्यूड सभी एक ही में होते थे, 100 प्रश्न पूछा जाता था। लेकिन इस बार जो है सिलेबस में थोड़ा सा चेंजिंग किया गया है, हिंदी को अलग किया गया है और साथ में अंग्रेजी भी रखा गया है और बाकी सामान्य अध्ययन। तो देखिए फ्रेंड्स, ध्यान से सुनिएगा, कछुआ और खरगोश की कहानी में खरगोश क्यों आराम करने लगा, तो उसको अपनी जीत का विश्वास था। Option number A right answer हो जाएगा। ये जो हिंदी के प्रश्न अभी मैं आपको करा रहा हूँ, ये अभी भी अभी जो अगस्त में पेपर होगा उसके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, रंगरेज किसे कहते हैं? रंगरेज एक फारसी भाषा का शब्द है, इसका अर्थ होता है रंगने वाला, यानी कि डायर होता है, ठीक है, रंगने वाला। कपड़ों के रंगाई के पारंपरिक व्यवसाय से जुड़े होने के कारण इस जाति का नाम रंगरेज पड़ा, तो कपड़े रंगने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ईद के दिन बड़ों द्वारा छोटों को दिए जाने वाले पैसों को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स, इसको क्या कहा जाता है? इसको ईदी कहा जाता है। ईदी का मतलब उपहार होता है, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न है कि सिखों के किस गुरु का जन्म पटना में हुआ था? तो सिखों के जो दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, इन्हीं का जन्म पटना में सोलह सौ छियासठ ईस्वी में हुआ था और इन्होंने सोलह सौ निन्यानवे में खालसा पंथ का स्थापना किया था। ठीक है, खालसा पंथ की स्थापना इन्होंने कब किया था? तो सोलह सौ निन्यानवे में। सिखों के दसवें और आखिरी गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, इनका जन्म सोलह सौ छियासठ ईस्वी में पटना में हुआ था। अगला प्रश्न है कि पंचतंत्र की कहानियाँ किसने लिखी है? पंचतंत्र की कहानियाँ जो है इसको लिखा है विष्णुदत्त शर्मा ने। Option number C right answer हो जाएगा। वैसे आपको विष्णु शर्मा ही देखने को मिलेगा, लेकिन विष्णुदत्त शर्मा और यहाँ पर देखिए विष्णु देव है, तो विष्णुदत्त शर्मा राइट आंसर होगा। घोड़े के गर्दन के लंबे लंबे मुलायम बालों को क्या कहते हैं? घोड़ों के गर्दन पर बाल होते हैं घने मुलायम होते हैं, उनको कहा जाता है अयाल। अयाल ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सूरज का सूरज का पर्यायवाची नहीं है? तो इसमें से देखिए दिनकर सूरज का पर्यायवाची शब्द है, दिनेश भी है, रवि भी है। ठीक है, राकेश नहीं है, राकेश जो है ये चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द होता है। अगला प्रश्न है कि बाछे खिलना एक मुहावरा है, इसका तात्पर्य क्या है? बाछे खिलना मतलब बहुत प्रसन्न होना। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोक नृत्य करने वाले को क्या कहते हैं? जो लोक नृत्य करने वाले हैं उनको लोक नर्तक कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि खिला पिला कर बैलों को लेकर करने चला खेत पर काम, यह पंक्ति किसके लिए कही गई है? तो आपको याद होगा फ्रेंड्स, देखिए खिला पे हो, ये पूरा जो इसका नहीं हुआ है अभी सवेरा, पूरब की लाली पहचान, चिड़ियों के जगने से पहले खाट छोड़ उठ गया किसान, खिला पिला कर बैलों को लेकर ने चला खेत पर काम किसान। तो यह पंक्ति जो है यह किसान के लिए कही गई है। देखिए हमारे चैनल के माध्यम से बिहार में जो अभी बीपीएससी के द्वारा शिक्षक भर्ती निकाला गया है उसकी तैयारी अच्छे तरीके से कराई जा रही है। प्लेटफॉर्म का प्रैक्टिस सेट मैं आपको कवर करवा रहा हूँ और कंटिन्यू वीडियो आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे बेस्ट क्वालिटी के। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। प्लेटफॉर्म का जो प्रैक्टिस सेट मैंने कराया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। देखिए शुद्ध शब्द छांटिए, इसमें से शुद्ध कौन सा लिखा गया है? सारे आशीर्वाद ही लिखे गए हैं, लेकिन आशीर्वाद का जो शुद्ध शुद्ध शब्द है ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इस तरह से आशीर्वाद लिखा जाता है। शेर का पर्यायवाची शब्द छांटिए, शेर का पर्यायवाची क्या होता है? तो शेर का पर्यायवाची शब्द सिंह होता है, वनराज होता है, केसरी होता है और शार्दुल होता है। ये इंपॉर्टेंट है शार्दुल, ध्यान रखेंगे सिंह का पर्यायवाची शब्द है शेर का, तो इसमें से शेर का केसरी हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि विद्वान का स्त्रीलिंग बताइए। विद्वान का स्त्रीलिंग जो होता है ये विदुषी होता है। Option number A right answer हो जाएगा। बीरबल अपने किस गुण के कारण प्रसिद्ध थे? बीरबल जो थे ये अपनी चतुर चतुराई के कारण, अपनी बुद्धिमानी के कारण जो थे ये फेमस थे। निराहार का शाब्दिक अर्थ बताइए। निराहार का जो बिना भोजन के हो, यानी कुछ खाया पिया ना हो, तो राइट आंसर इसका भूखा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मीनू एक अच्छी लड़की है, इसमें अच्छी जो है ये क्या है? तो ये मीनू की विशेषता बता रहा है, यानी कि ये विशेषण है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए कर्ता किसे कहते हैं? कर्ता उसको कहते हैं जो काम करने वाला है, यानी कि काम करने वाले को कर्ता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी शब्द से पहले लगने वाले को क्या कहते हैं? शब्द के जो पहले लगता है उसको उपसर्ग कहा जाता है और बाद में जो लगता है उसको प्रत्यय कहा जाता है। तो यहाँ पर देखिए पहले पूछा गया है तो उपसर्ग हो जाएगा और बाद में जो लगता है उसको प्रत्यय कहा जाता है, तो उपसर्ग इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जगत शब्द का संसार के अतिरिक्त और कौन सा अर्थ है? तो जगत मतलब एक संसार होता है और जगत का मतलब एक कुएं का चौराहा होता है, ठीक है, तो चबूतरा कहिए, तो यहाँ कुएं की मेड़ दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा शब्द समूह इसमें से स्त्रीलिंग नहीं है? देखिए प्रतिभा, जंजीर ये स्त्रीलिंग है, रोटी, जलेबी ये भी स्त्रीलिंग है। यहाँ पर देखिए लोटा जो है ये पुल्लिंग होता है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है ये स्त्रीलिंग समूह नहीं है इसमें, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि कौवे ने पानी पीने के लिए घड़े में क्या डाला? तो आपको याद होगा कि एक कौवा है जो घड़े में पानी जो है बिल्कुल घड़े की पेंदी में है, उसमें कंकड़ डालता है जिससे पानी का लेवल ऊपर आ जाता है, तो कंकड़ इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक किरण से बदल गया जग, चिड़िया गाती गीत चली, इस पद्यांश में बदल गया जग का अर्थ क्या है? तो इसका मतलब है सूर्योदय, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रुति लेख से क्या तात्पर्य है? फ्रेंड्स मैं आपको आगे जो है जीके सेक्शन मिलेगा उसको भी कवर करवाऊंगा। देखिए राइट आंसर हो जाएगा सुनकर लिखना, श्रुति लेख सुनकर लिखना। डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? डिस्कवरी ऑफ इंडिया को लिखा है जवाहरलाल नेहरू जी ने। उसके बाद देखिएगा कि नयन का संधि विच्छेद क्या होगा? नयन का संधि विच्छेद जो होगा ये आपका ने प्लस अन होगा, ये सही है, ऑप्शन नंबर डी नयन का संधि विच्छेद, ये ध्यान रखेंगे, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए बरसात में बोई जाने वाली फसलें जो धान, जैसे कि धान, मक्का इत्यादि को निम्नलिखित में से क्या कौन सी फसल कहते हैं? तो फ्रेंड्स इनको खरीफ कहा जाता है, ठीक है। और गेहूं जो होता है ये रबी फसल होता है, गेहूं सरसों ये रबी फसल होते हैं, ये खरीफ फसल है।
उसके बाद देखिए वायु भिन्न भिन्न गैसों का मिश्रण है। अब यहाँ से जीके का सेक्शन स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, जीके जीएस का सेक्शन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। वायु भिन्न भिन्न गैसों का मिश्रण है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस किसी वस्तु को जलाने में सहायक होती है? तो जलाने में सहायक होती है ऑक्सीजन, ठीक है, ध्यान रखेंगे ऑक्सीजन जो होती है ये जलाने में सहायक होती है। पृथ्वी किस दिशा से किस दिशा की ओर घूमती है? किस दिशा से? तो यह पश्चिम से किस दिशा की ओर? तो पूरब की ओर घूमती है, यानी कि पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है। पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है, जिसे पृथ्वी की दैनिक गति कहते हैं, ठीक है, तो पश्चिम से पूरब की ओर। उसके बाद देखिए पौधे अपनी जड़ द्वारा मिट्टी से क्या अवशोषित करते हैं? तो पौधे जो हैं मिट्टी से जल और खनिज लवण अवशोषित करते हैं। Option number B right answer हो जाएगा। देख सकते हैं बिल्कुल बेसिक प्रश्न है और बीपीएससी चेयरमैन सर ने यही कहा है कि वन टू फाइव का जो प्रश्न है वही पूछा जाएगा। चलो उसके बाद देखिएगा कि हरी पत्तियों वाली सब्जियां भरपूर रहती हैं, तो ये विटामिन्स और मिनरल से यानी कि विटामिन और खनिज से भरपूर रहती हैं। उसके बाद देखिए कार्य करने की क्षमता क्या कहलाती है? कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहा जाता है। ऊर्जा जो है एक अदिश राशि है और इसका एसआई मात्रक जो होता है ऊर्जा का ये जूल होता है और यह एक अदिश यानी कि स्केलर क्वांटिटी है। उसके बाद देखिएगा कि सलीम को घेंघा नामक रोग हो गया है, क्या आप जानते हैं कि यह रोग किस कारण हुआ है? तो घेंघा जो होता है ये आयोडीन की कमी से होता है, ठीक है, विटामिन ए की कमी के कारण जो होता है रतौंधी होता है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तापमान को किस इकाई में मापा जाता है? तापमान को मापा जाता है डिग्री सेंटीग्रेड में। यहाँ पर देखिए डिग्री सेंटीग्रेड दिया गया है। तापमान का एसआई मात्रक पूछेगा तब केल्विन होगा, याद रखेंगे आप। बिहार का शोक के नाम से किस नदी को जाना जाता है? बिहार का शोक जो है ये जाना जाता है कोसी को। बंगाल का शोक जो है ये दामोदर नदी को कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा आप लोग। चलो उसके बाद देखिएगा कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में हरे पेड़ पौधे कौन सी गैस लेते हैं और कौन सी गैस को छोड़ते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में हरे पेड़ पौधे कौन सी गैस लेते हैं? तो कार्बन डाइऑक्साइड, और छोड़ते हैं ऑक्सीजन, ठीक है, तो कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए यदि शुद्ध पानी को गर्म किया जाए तो वह कितने तापमान पर उबलता है? शुद्ध पानी को हम गर्म करेंगे तो ये 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलने लगेगा। 100 डिग्री सेल्सियस इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक आने में कितने मिनट लगते हैं? तो प्रकाश को सूर्य से, सूर्य से पृथ्वी तक आने में जो है 8.3 मिनट का समय लगता है। ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? तो मुंबई, इसमें से राइट आंसर हो जाएगा। चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? चिपको आंदोलन जो है स्टार्ट हुआ था कब? तो 1973 में, उत्तर प्रदेश के चमोली जिले में, जो कि अब उत्तराखंड में आता है। चंडी प्रसाद भट्ट और सुंदरलाल बहुगुणा ने इसको स्टार्ट किया था और यह वनों की सुरक्षा से, ठीक है, पेड़ों की कटाई से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा पेट्रोलियम का उत्पाद नहीं है? पेट्रोल है, डीजल है, केरोसिन तेल है, सरसों तेल जो है यह पेट्रोलियम का उत्पाद नहीं है। भारत का मानक समय किस देशांतर से तय किया जाता है? तो देखिए भारत का जो मानक समय है यह साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर जो कि इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर से होकर के गुजरती है, इसी को माना गया है, ठीक है। और यह समय ग्रीनविच टाइम से साढ़े पाँच घंटा आगे है। तो यहाँ पर देखिए साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए बिहार राज्य में प्रमंडलों की संख्या कितनी है? बिहार में नौ प्रमंडल हैं। दीन ए इलाही की स्थापना किसने किया है? दीन ए इलाही की स्थापना जो है ये किया है किसने? तो अकबर ने पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में दीन ए इलाही की स्थापना किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर ने जजिया कर को समाप्त किया, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। Option number A right answer हो जाएगा। वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक कौन थे? वैसे तो जैन धर्म के संस्थापक ऋषभदेव थे, ठीक है। जैन धर्म में टोटल 24 तीर्थंकर हुए हैं और सबसे आखिरी और 24वें तीर्थंकर जो हैं ये कौन है? तो वर्धमान महावीर हैं और इन्हीं को वास्तविक संस्थापक जैन धर्म का माना जाता है। अगला प्रश्न कि सम्राट अशोक की राजधानी का नाम क्या था? सम्राट अशोक जो थे ये संबंधित किस राजवंश से हैं? तो यह मौर्य वंश से हैं, ठीक है। बिंदुसार के पुत्र हैं अशोक और इनकी राजधानी पाटलिपुत्र थी। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो राष्ट्रीय पशु जो है ये बाघ है भारत का। राष्ट्रीय पक्षी मोर है। राष्ट्रीय पुष्प कमल है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि बिहार राज्य में गंगा नदी पर सबसे लंबा सड़क सेतु कौन सा है? तो ये महात्मा गांधी सेतु है पटना में। उसके बाद देखिएगा कि बिहार राज्य में कितने ज़िले हैं? बिहार राज्य में जो है अड़तीस ज़िले हैं और सबसे जो नया और अड़तीसवां जिला जो है यह कौन सा है? आप नाम कमेंट करके मुझे बताएंगे। चलिए उसके बाद देखिएगा कि कलिंग युद्ध से संबंधित निम्नलिखित में से कौन है? कलिंग युद्ध से संबंधित अशोक है। अशोक ने अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष लगभग दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में जो है कलिंग पर आक्रमण किया था और उस समय कलिंग की राजधानी जो थी ये तोसली थी, ठीक है, इसको भी ध्यान रखेंगे आप। चलिए उसके बाद देखिएगा कि पंद्रह में एक का स्थानीय मान क्या है? पंद्रह में एक का स्थानीय मान, तो इकाई और दहाई, तो स्थानीय मान एक का पूछा जा रहा है तो राइट आंसर इसका दस हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि सत्रह में दहाई है तो सत्रह में क्या है, दहाई है एक, ठीक है, सात इकाई स्थान पर है और एक दहाई स्थान पर है, तो दहाई पर एक है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से तीन का गुणज कौन सा है, तो तीन का गुणज कौन कौन सा होगा, तो तीन होगा एक तो खुद, उसके बाद छः होगा, उसके बाद नौ होगा, फिर बारह होगा, इसी तरह से ये आगे बढ़ेगा। तो यहाँ पर देखिए नौ दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीरो एक तीन चार, यहाँ पर देखिए जीरो भी है, एक दो तीन चार से मिल करके, मतलब इनका उपयोग करके पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी, तो इसमें से जो सबसे छोटी संख्या होगी ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देख लीजिए इन्हीं का, इन्हीं अंकों का इस्तेमाल यहाँ पर किया गया है, दो तीन चार, दो तीन चार, एक जीरो, तो ये सबसे छोटी संख्या है इसमें से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चार रुपये पचहत्तर पैसे के पेन खरीदने के लिए पच्चीस पैसे के कितने सिक्कों की आवश्यकता होगी। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। देखिए चार रुपये में पच्चीस पैसे के कितने सिक्के होंगे, तो देखिए एक रुपये में पच्चीस पैसे के चार सिक्के हो जाएंगे, तो चार रुपये में पच्चीस पैसे के कितने सिक्के हो जाएंगे, सोलह सिक्के हो जाएंगे। और फिर पचहत्तर पैसा बचा तो पच्चीस तीन पचहत्तर, यानी कि तीन सिक्के, तो सोलह और तीन उन्नीस सिक्का लगेगा पच्चीस पैसे का। उसके बाद देखिए चार किलोग्राम पचास ग्राम में कितने ग्राम होते हैं, चार किलोग्राम पचास ग्राम है, तो आपको पता है कि एक किलोग्राम में कितना होता है, एक हज़ार ग्राम होता है, एक हज़ार ग्राम होता है, तो यानी कि ये तो चार हज़ार ग्राम हो गया और ये पचास ग्राम, यानी कि चार हज़ार पचास ग्राम इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए तीन लीटर दूध के लिए दो सौ मिलीलीटर वाले मापक को कितनी बार पूरा पूरा भरना होगा। अब देखिए दो सौ मिलीलीटर का एक कोई भी पैमाना है, मतलब बर्तन है, और तीन लीटर दूध लेना है, तो आपको पता है कि एक हज़ार एम एल में कितना होता है, तो एक लीटर होता है, यानी कि ये दो सौ एम एल का है, तो एक लीटर लेने के लिए आपको कितना बार इसको भरना पड़ेगा, तो पाँच बार। तो तीन लीटर के लिए कितना बार भरना पड़ेगा, तो पंद्रह बार। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। एक रेलगाड़ी दिल्ली से शाम पाँच बजकर दस मिनट पर छूट करके अगले दिन सुबह छः बजकर पैंतालीस मिनट पर पटना पहुंचती है, तो इस यात्रा में कुल कितना समय लगेगा। अब देखिए पाँच बज के दस मिनट से सुबह छः बज के दस मिनट तक निकाल लीजिए, तो यह तेरह घंटा हो गया, क्लियर है, छः बज के दस मिनट पर, और यहाँ पर पैंतालीस है तो दस और पैंतीस जोड़ देंगे तो पैंतालीस मिनट हो जाएगा, तो यानी कि तेरह घंटा पैंतीस मिनट इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए सबसे छोटी भिन्न इसमें से कौन सी है, तो यहाँ पर देखेंगे हम काट करके इसको देख सकते हैं सॉल्व करके, तो यहाँ पर देखिए ग्यारह एकम ग्यारह हो जाएगा और फिर बचेगा कितना, तो दस बचेगा, तो यानी कि ग्यारह नवा निन्यानवे वन पॉइंट नाइन हो रहा है। इसमें देखिए सात तिरका इक्कीस, फिर देखिए पाँच चौका बीस, और फिर यहाँ पर देखिए पाँच चौका बीस और ये फिर पाँच दूना दस हो जाएगा। यहाँ पर देखिए तेरह एकम तेरह हो जाएगा और बचा कितना, आठ बचा, तो डेसिमल लेंगे तो तेरह छक्के अठहत्तर होगा फिर, ठीक है। तो सबसे छोटा जो है वन पॉइंट सिक्स आ रहा है, यानी कि इक्कीस बटा तेरह इसका राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद देखिएगा कि बयालीस बटा छप्पन का सरलतम रूप क्या है, बयालीस बटा छप्पन का, तो इसमें से देखिएगा तो ये तीन बटा चार हो जाएगा, काट के देख लीजिएगा। सबसे पहले हम बात करें दो से, दो दूना चार, दो एकम दो, दो दूना चार, दो अट्ठे सोलह। अब देखिए अब ये सात तिरका इक्कीस आ जाएगा और सात चौका अट्ठाईस हो जाएगा, तीन बटा चार हो जाएगा। तीन बटा चार का प्रतिशत रूप क्या है, तो तीन बटा चार का प्रतिशत प्रतिशत पूछ रहा है, तो पच्चीस चौके सौ होता है और पच्चीस तिहाई अब पचहत्तर परसेंट हो जाएगा। दो दो का यहाँ पर देखिए पावर फाइव दिया गया है, इसमें घातांक पूछ रहा है, तो ये पाँच ही तो है। बारह सौ छियानवे वर्गमूल किसका है, तो बारह सौ छियानवे तो ये छत्तीस का वर्गमूल है, करके देख सकते हैं यहाँ पर छः छः के छत्तीस, सौ तिरका अट्ठारह, फिर देखिए छः तिरका अट्ठारह और तीन तिहाई नौ एक दस। अब यहाँ पर जोड़ दीजिएगा तो छः, उसके बाद देखिए छः तिरका अट्ठारह यहाँ हो जाएगा, ठीक है, तीन तिहाई नौ एक दस, छः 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 के छत्तीस और छः तिरका अट्ठारह तीन इक्कीस होगा ऊपर, सर ऊपर इक्कीस होगा। तब देखिए आठ एक नौ हो जाएगा, ठीक है, दो हो जाएगा और एक हो जाएगा, तो बारह सौ छियानवे छत्तीस का है। नब्बे डिग्री के कोण को कहते हैं तो इसको समकोण कहा जाता है। उसके बाद देखिए त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है, तो त्रिभुज के तीनों कोण का योगफल 180 डिग्री होता है। अच्छा, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है, ये आप जरा मुझे कमेंट करके अभी बताइए। चलो उसके बाद देखिए वर्ग की परिमिति का फॉर्मूला, तो ये फोर इंटू भुजा होता है और इसका अगर वर्ग का क्षेत्रफल पूछेगा तो भुजा स्क्वायर होता है, ठीक है, भुजा स्क्वायर होता है। चलिए आयत का क्षेत्रफल तो लंबाई गुना चौड़ाई होता है, आयत का परिमाप टू इंटू लंबाई गुना चौड़ाई होता है, ये भी ध्यान रखेंगे। चलिए एक वृत्त की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है, उसकी परिधि क्या होगी। वृत्त की परिधि का फॉर्मूला टू पाई आर होता है, ठीक है, और पाई आर स्क्वायर वृत्त के क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है। तो यहाँ परिधि पूछा गया तो टू पाई का मान बाईस बटा सात होता है, मैं बता भी देता हूँ, और आर का सात दिया गया तो सात से सात कैंसिल हो गया, बारह दूना चौवालीस परिधि हो जाएगा, चौवालीस सेंटीमीटर। उसके बाद देखिएगा कि वर्ग की एक भुजा पाँच सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल, तो अभी मैंने बताया था ना भुजा स्क्वायर, तो भुजा स्क्वायर कर दीजिए यानी कि पाँच के स्क्वायर कर दीजिए तो ये पाँचा पच्चीस वर्ग सेंटीमीटर हो जाएगा। पाई का मान कितना होता है, अभी मैंने बताया आपको थोड़ी देर पहले कि बाईस बटा सात पाई का मान होता है। अब यहाँ से देखिए क्या स्टार्ट हो रहा है, तो टीचिंग एप्टीट्यूड वाला प्रश्न स्टार्ट हो रहा है सौ तक में। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक अनुत्तीर्ण छात्र के प्रति आपका व्यवहार होना चाहिए तो उसको अभिप्रेरित करने वाला, ठीक है। चलिए अब आते हैं हंड्रेड पर सीधे, मैं दिखा देता हूँ। देखिए हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में शिक्षा को मौलिक अधिकार बताया गया है, तो यह अनुच्छेद इक्कीस ए में बताया गया, इक्कीस और राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, सारा प्रीवियस ईयर प्रश्न मैं आपको कवर करवा दूंगा।